Hello friend, welcome to my channel. आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम आपको एक इम्पोर्टेंस टॉपिक पढ़ाएँगे जिसमें आपको 100 परसेंट एक से दो क्वेश्चन देखने को हर शिफ्ट में मिलता है, जो कि जो 28 और 29 दिसंबर के हुए हैं पेपर, उसमें भी आपको पूछा गया है। तो इसको देखते हुए आपको हम आज एक टॉपिक पढ़ाएँगे जिसमें हम पढ़ेंगे लेव वाइगोत्सकी का सिद्धांत है। तो इनके बारे में हम आज आपको पढ़ाएँगे। तो इन्होंने सामाजिक संस्कृति का सिद्धांत दिया था, जो इसमें आपको डायरेक्ट पूछ लेता है कि लेव वाइगोत्सकी का सिद्धांत किस पर दिया गया है। तो ये आप रखिए सामाजिक संस्कृति का सिद्धांत। तो आइए शुरू करते हैं। कह रहे हैं कि वाइगोत्सकी के अनुसार बच्चे के विकास में समाज और संस्कृति का महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो आपसे डायरेक्ट पूछेगा कि वाइगोत्सकी के अनुसार इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, तो आपको ये पढ़ना है, उसमें आपको आंसर मिलेगा। तो बच्चे के विकास में समाज और संस्कृति का महत्वपूर्ण योगदान है, तो इसे आप ध्यान रखिएगा। तो इनका जो है क्या है कि सामाजिक सांस्कृतिक का सिद्धांत, ये तो क्वेश्चन अनगिनत बार पूछा है, हर बार पूछा जाता है, तो इसे आप जरूर याद करिएगा, सामाजिक संस्कृति का सिद्धांत। आइए आगे देखते हैं। देखिए कह रहे हैं कि लेव सिमकोविच, जिनका नाम है कि वाइगोत्सकी, लेव वाइगोत्सकी, ये देखिए रूस के एक मनोवैज्ञानिक थे। तो ये याद रखना, ये कहाँ के थे, पूछ सकता है कि लेव जो है वाइगोत्सकी कहाँ के वैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक थे, तो ये आपको याद रखना रूस के। ठीक, ये क्या किए हैं, बालकों में होने वाले सामाजिक विकास से संबंधित एक सिद्धांत दिए थे। आगे देखते हैं, कह रहे हैं कि लेव वाइगोत्सकी के सिद्धांत को सामाजिक सांस्कृतिक का सिद्धांत कहता है। तो ये वाला पॉइंट आप जरूर याद करिएगा कि लेव जो वाइगोत्सकी का सिद्धांत को क्या कहते हैं, तो ये सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत। आगे चलते हैं, तो ये याद रखना ये रूस के मनोवैज्ञानिक थे। आइए आगे देखते हैं।
देखिए, कहने कि बच्चों को स्वयं सीखने देना चाहिए। जब बच्चा कार्य करने में असमर्थ हो तब उसकी सहायता करनी चाहिए। कहने का मतलब कि बच्चा जब तक अपने से सीखना चाहे उसे स्वयं से सीखने दे दीजिए। जब वह कार्य नहीं कर सकता तो उसमें आप हेल्प कर सकते हैं। कहने कि बच्चों की भाषा और विचार दो वर्ष तक अलग-अलग होती है। दो वर्ष तक उनके जो भाषा और विचार, हाँ, तो ये दो वर्ष याद करिएगा कि अलग-अलग होते हैं। आइए आगे देखते हैं। कह रहे हैं कि दो वर्ष के बाद बच्चे की भाषा और विचार एक होने लगती है। मतलब दो वर्ष के बाद जो है बच्चे की जो भाषा और विचार क्या होने लगती है, एक होने लगती है। आगे देखिए, कह रहे हैं कि वाइगोत्सकी हमा, हमारे स्वयं का विकास दूसरों के द्वारा होता है। वाइगोत्सकी कहते हैं कि जो हमारा स्वयं का विकास होता है वो दूसरों के द्वारा होता है। सामाजिक कारकों में जैसे परिवार, समाज, विद्यालय, मित्र और मंडली परिवेश। तो कहने का मतलब है कि जो परिवार ही क्या होता है उसका प्राथमिक होता है और द्वितीय में आपका समा विद्यालय हो जाता है और हाँ, मीडिया हो जाती है। तो ये याद रखना है कि जो सामाजिक कारकों में कौन कौन शामिल है, परिवार, समाज, विद्यालय, मित्र और मंडली से ये सीखता है। देखिए ये मित्र आगे उसके और परिवार हो गया और ये मंडली हो गई। देखिए पियाजे पियाजे देखिए क्या कह रहे थे। पियाजे कहते हैं कि बच्चे जो हैं, बच्चे का विकास उसकी उम्र के अनुसार होता है। तो बच्चे ने कुल अपने सॉरी पियाज ने अपने चार स्तर दिए थे। तो उन्होंने कहा कि बच्चे बच्चे का जो विकास होता है वो उम्र के अनुसार होता है। लेकिन वाइगोत्सकी क्या करें, वाइगोत्सकी कह रहे हैं बच्चे का विकास क्या होता है, समाज के द्वारा होता है। तो ये आपको डिफरेंट इनमें याद रखना है। तो ये पियाजे का कहना है उनके उम्र के अनुसार विकास होता है बच्चे के, और वाइगोत्सकी कहते हैं कि उनका विकास जो समाज के द्वारा होता है। आगे देखते हैं। अगर वीडियो पसंद आ रही तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे देखते हैं आत्मसात क्या करना। कहने इनका कहना है कि कह रहे हैं कि बच्चों के द्वारा स्वयं अपने प्रयास से सीखा गया ज्ञान आत्मसातकरण होता है। कहने का मतलब कि जो बच्चा करके या स्वयं से सीखता है उसको हम आत्म सातकरण कहते हैं। अपने स्वयं से सीखे हुए बच्चा जो अपने से कुछ भी सीखता है। आगे देखते हैं।
सहारा, देखिए scaffolding, scap scaffolding scaffolding क्या है? कह रहे बच्चों के विकास में बड़ों के द्वारा दिया गया सहयोग अस्थायी सुधार कहलाता है। कहने का मतलब कि अगर बच्चे को हमेशा अगर आप सहायता करेंगे तो बच्चा अपने से नहीं सीख पाएगा। अगर कुछ करना भी होगा जब भी तो आपकी सहायता वो लोगा, सॉरी वो बड़े का सहायता मांगेगा। तो इस प्रकार बच्चा का जो अगर कुछ वो सीख भी जाएगा तो वो कैसा रहेगा, अस्थायी होगा। इसी को हम कहेंगे स्कैफोल्डिंग। आगे देखते हैं, देखिए समीपस्थ विकास के क्षेत्र। कह रहे हैं कि जब बच्चा किसी समस्या के समाधान के लिए किसी व्यस्त व्यक्ति या साथी के मार्गदर्शन की उपस्थिति में कार्य करता है तो उसे हम क्या कहते हैं, समीपस्थ विकास का क्षेत्र। तो वह प्रक्रिया सहारा देना कहलाता है। कहने का मतलब जब बच्चा कह रहे हैं किसी समस्या के समाधान के लिए किसी व्यस्त व्यस्त व्यक्ति या साथी के मार्गदर्शन में उपस्थित में कार्य करता है तो वह प्रक्रिया क्या कहलाती है, सहारा देना। उसे हम क्या कहते हैं, स्कैफोल्डिंग कहलाता है। और यह प्रक्रिया समीपस्थ विकास क्षेत्र कहा जाता है। तो इस प्रक्रिया को समीपस्थ विकास कहा जाता है। आइए आगे देखते हैं। तो बस इतना ही आप इसमें आपको पढ़ के जाना है। आशा करता हूँ ये आपको आ, आ, समझ में अच्छे से आ गया होगा। और अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।